Welcome to BSC Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो BSSC inter level का जो वैकेंसी निकला है उसी के लिए आज हम लोग मैथ का Practice Set 13 का डिस्कशन करने वाले हैं, जो प्लेटफॉर्म द्वारा वॉल्यूम 2 के माध्यम से 20 सेट का प्रैक्टिस बुक निकाले गए। इसी प्रैक्टिस बुक से Practice Set 13 के जितने भी मैथ के इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते सारे का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। वीडियो शुरू करने के पहले Channel को Subscribe कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। पहला प्रश्न है, पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, यदि एक राशि निश्चित निश्चित धन राशि साधारण ब्याज की दर पर तेरह वर्ष में दो गुना हो जाता है, यानी कोई राशि जो है तेरह वर्ष में क्या हो जाता है, दो गुना हो जाता है, तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात करना है, यानी रेट हमसे पूछ रहा है, तो जय गुना हो जाए यानी N minus one divide by time, time से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते ये निकल जाता है रेट परसेंट, यानी जितना परसेंट की दर से यह दुगना हो रहा है। क्वेश्चन में क्या करा है, तेरह वर्ष में वह दो गुना हो जाता है, तो जय गुना हो जाए यानी दो गुना minus one multiply hundred divide by time, time कितना है तेरह से डिवाइड कर देंगे, दो में से एक जाएगा एक, एक multiply hundred divide by thirteen यानी सौ बटा तेरह को आप डिवाइड कीजिएगा, सौ को थर्टीन से डिवाइड किया तो ये कितना आ जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, यदि 18 पुरुष किसी खेत को 35 दिन में काट सकते हैं तो 21 पुरुष उसी खेत को कितने दिन में काटेंगे। देखिए व्यक्ति और समय को ऊपर रखते बाकी को नीचे, यानी 18 पुरुष है, 18 मैन किसी काम को कितना 35 दिन में कर लेता है, ठीक है। पूछ रहा है कि 21 पुरुष यानी 21 व्यक्ति उस खेत को कितना दिन में काटेगा, तो डी दिन में। सात से काट देते, सात पचे पैंतीस, सात या इक्कीस, तीन से तीन से अठारह कट जाएगा नौ मरते, यानी नौ पचे पे कितना हो जाएगा, तीन से अठारह कट जाएगा छः तीन अठारह छः मरते, यानी छः पचे कितना हो जाएगा तीस, यानी थर्टी दिन में वह काम कंप्लीट हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, जबकि दो समान राशि क्रमशः सात परसेंट और नौ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से पाँच साल और तीन साल के लिए जमा की जाती है, उनके साधारण ब्याज का अंतर चार सौ पचहत्तर है, तो फिर जमा की गई राशि ज्ञात कीजिए। यानी हमसे पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट का वैल्यू पूछ रहा है। क्वेश्चन भी कह रहा है कि सात परसेंट की दर से कितना वर्ष के लिए जमा करता है, तो पाँच साल के लिए, यानी उसको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, सात पचे पैंतीस परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा, सौ रुपया में पैंतीस रुपया इंटरेस्ट मिल जाएगा। नौ परसेंट की दर से वह कितना साल के लिए जमा करता है, तीन साल के लिए, तो नौतिया कितना आ जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, यानी सत्ताईस परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा। जब दोनों का डिफरेंस देखिएगा, यह डिफरेंस आपको आ जाएगा आठ परसेंट, यानी आठ परसेंट दोनों का इंटरेस्ट आ रहा है, यानी ब्याज में कितना का अंतर, चार सौ पचहत्तर का अंतर, यानी आठ परसेंट का वैल्यू दिया गया कितना, चार सौ पचहत्तर।
हमसे पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट का वैल्यू ज्ञात करना है, यानी एक परसेंट का वैल्यू आप निकाल सकते हैं कितना, चार सौ पचहत्तर, चार सौ पचहत्तर डिवाइड बाई आठ। हमसे क्यों पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट, यानी सौ से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ से इधर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी four five four seven five double zero divide by eight. जब इसको काटिएगा तो ये कट के आपको आ जाएगा कितना, five nine three seven point five, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, दिया गया पच्चीस ए स्क्वायर माइनस नाइन का गुणनखंड इस प्रकार होगा। देखिए पच्चीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं, फाइव ए का होल स्क्वायर, ठीक है। नौ को क्या लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर। अब देखिए A square minus B square बराबर हम लोग को पता है क्या होता है, A plus B into A minus B, A plus B into A minus B, ठीक है, ए माइनस बी। अब देखिए ए प्लस बी की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं फाइव ए प्लस थ्री और ए माइनस बी की जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, फाइव ए माइनस थ्री। यही इसका गुणनखंड होगा, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, एक व्यापारी अपने माल को क्रय मूल्य से 60 परसेंट अधिक अंकित करता है और 25 परसेंट का छूट देता है, उसका लाभ परसेंट ज्ञात कीजिए। देखिए 60 परसेंट अधिक अंकित किया यानी प्लस सिक्सटी, और क्या करा पच्चीस परसेंट का छूट दे रहा है माइनस पच्चीस, प्लस माइनस क्या होगा माइनस हो जाएगा, यानी साठ माइनस साठ गुने पच्चीस डिवाइड बाई हंड्रेड, यानी ये हो जाएगा कितना पच्चीस चौको सौ, चार मरते चार से साठ कट जाएगा कितना, चार एकम चार, पाँच चौको बीस यानी पंद्रह मरते, ये घट के आ जाएगा आपको कितना, देखिए पाँच, पाँच में से दो जाएगा तीन, पैंतीस, पैंतीस माइनस पंद्रह हो जाएगा आपको कितना जीरो दो, यानी बीस परसेंट इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, इसको हम किस फॉर्म में लिखे तो देखिए A plus B plus minus जो हो यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है, और A into B divide by hundred, ये इसका ए बी रूल कहलाता है। ए बी रूल पे हमने इसको तोड़ दिया। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक व्यापारी दो उपहार तीस रुपये प्रत्येक पर बेचता है, एक पर उसे अठारह परसेंट का लाभ होता है, दूसरे पर उसे अठारह परसेंट की हानि होती है, कुल लाभ या हानि कितना है यह हमको ज्ञात करना है। ठीक है, कह रहा है कि दोनों को प्रत्येक को तीस रुपये में बेचता है, दो सामान बेच रहा है तो दोनों सामान का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा तीस रुपये के हिसाब से, दो सामान बेच रहा है तो दोनों का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा साठ रुपया। अब क्या करें, एक उपहार पे अठारह परसेंट का लाभ होता है, यानी तीस रुपया सेलिंग प्राइस है, अठारह रुपया प्रॉफिट है, तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, देखिए यानी पहला वस्तु का क्रय मूल्य हम लोग ज्ञात कर सकते हैं। पहला सेलिंग एसपी दिया गया पहला वस्तु का तीस रुपया, ठीक है, और इस पे प्रॉफिट दे रहा है कितना, प्रॉफिट दे रहा है हमको कितना, अठारह परसेंट का प्रॉफिट दे रहा है, यानी इससे हम क्या निकाल सकते हैं, कॉस्ट प्राइस सीपी निकाल सकते हैं। सीपी बराबर कितना हो जाएगा, तीस multiply thirty multiply hundred divide by कितना हो जाएगा, एक सौ अठारह, ठीक है। इससे हम कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं। फिर तीस रुपया दिया गया सेलिंग प्राइस दूसरे वस्तु पे, उस पर हमको क्या कर रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस कितना का हो रहा है, वो भी कितना अठारह परसेंट का लॉस हो रहा है। अब इससे भी हम कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं, तो सीपी निकाल सकते हैं, thirty multiply hundred divide by कितना, सौ माइनस अठारह से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा आपको एट्टी टू, एट्टी टू से डिवाइड कर देना। जब इसको डिवाइड कीजिएगा तो ये आपको कटकुट के आ जाएगा कितना, thirty six point five eight, thirty six point five eight, ठीक है। और इधर देखिएगा तो यहाँ पे जब डिवाइड कीजिएगा, सॉल्व कीजिएगा, ये आ जाएगा twenty five point four twenty five point four two, यानी कहने का मतलब ये दोनों क्या कॉस्ट प्राइस हो रहा है, यानी टोटल सीपी अगर निकाल दे, टोटल सीपी निकाल, total T O T L, total CP निकाला जाए, ये हो जाएगा twenty five point four two plus कितना thirty six point five eight five eight. जब इसको ऐड कीजिएगा ये ऐड होके आपको आ जाएगा कितना सिक्सटी टू, कितना सिक्सटी टू, यानी साठ रुपया का सामान हमने बेच कितना में रहे, बासठ रुपया में। साठ रुपया का सामान को हमने बेचा बासठ रुपया में, तो कितना का प्रॉफिट हो रहा है, दो रुपया का। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि प्रॉफिट कितना का हो रहा है, दो रुपया का लाभ हो रहा है, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखिए एक स्थिर जल में नाव, एक नाव की चाल 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। इस नाव की प्रवाह की दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में जितना समय लगता है उससे 25% अधिक समय लगता है। कब, स्थिर जल में उतनी ही दूरी तय करने में। अगर शांत जल में जितना दूरी तय करना है उसके अपोजिट उसकी प्रवाह की दिशा में दूरी तय करने से चार गुना 25% अधिक समय लगता है। इस 25% को हम फ्रैक्शन में लिख सकते हैं एक बटा चार, यानी कहने का मतलब हो गया शांत जल में जितना समय लगेगा वही धारा की दिशा में जो समय लगेगा उसका कितना, शांत में अगर चार लगता है तो धारा, देखिए धारा की दिशा में अगर चार यूनिट समय लगता है तो शांत जल में पच्चीस परसेंट अधिक, तो चार से एक ज़्यादा, यानी शांत जल में कितना लगेगा, पाँच यूनिट लगेगा। ये हो गया आपको टाइम दिया गया, डिस्टेंस सेम है, जब दूरी समय होता है। देखिए क्वेश्चन में क्या क्या दिया गया देख लीजिए, इसमें नाव का चाल दिया गया, नाव की चाल दिया गया हमको कितना, पचास किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, पचास किलोमीटर प्रति घंटा। हमसे पूछ रहा है धारा की चाल, धारा की चाल हमने मान लिया, धारा की चाल हमने मान लिया एक्स। अब देखिए डिस्टेंस सेम है, तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बराबर क्या होता है, speed into time, speed multiply time, speed multiply time होता है, डिस्टेंस होता है। स्पीड कितना है, पचास का स्पीड से क्या कर जा रहा है, पचास के स्पीड नाव की चाल है, ठीक है, पचास की स्पीड से वह कितना शांत जल में जाता है।
शांत जल में एक स्थिर जल में एक नाव की चाल कितना है? पचास है, यानी स्थिर जल में नाव की का स्पीड कितना है? पचास। समय कितना ले रहा है? पाँच ही घंटा ले रहा है, यानी पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब देखिए धारा की दिशा में जाएगा तो स्पीड धारा का भी जुड़ जाएगा, यानी नाव की चाल प्लस धारा की चाल। या टाइम कितना ले रहा है? चार यूनिट ले रहा है, चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो पचास पच्चीस दो सौ पचास बराबर पाँच को बीस, यानी दो सौ बराबर प्लस कितना हो जाएगा? फोर एक्स, यानी दो सौ घट के इधर कितना आ जाएगा? पचास बराबर कितना आ जाएगा? फोर एक्स, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया? एक्स का वैल्यू आ गया पचास बटा चार, पचास को चार से डिवाइड कीजिएगा तो ये आ जाएगा twelve point five percent, twelve point five kilometre प्रति घंटा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, राम एक वस्तु को 30 परसेंट अधिक लाभ कमाता है, एक वस्तु के बेचकर वह 30 परसेंट अधिक लाभ कमाता है। इसे क्रयमूल्य के स्थान पर विक्रय मूल्य का पर गणना की जाए तो लाभ प्रतिशत कितना होगा? पहले उसने क्या किया, क्रयमूल्य के स्थान पर वह क्या करना है, अब विक्रय मूल्य पे गणना करना है। देखिए एक वस्तु पे तीस परसेंट लाभ कमाता है, यानी सौ रुपया का सामान है, तीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, कितना? तीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, यानी तीस रुपया का प्रॉफिट, सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा? एक सौ तीस रुपया, एस पी एक सौ तीस रुपया। अब क्वेश्चन भी कह रहा है या लाभ प्रतिशत कितना होगा, यानी क्रयमूल्य के स्थान पे विक्रय मूल्य पे गणना करना है। लाभ कितना होगा? तीस रुपया का ही लाभ होगा, कितना पे? एक सौ तीस, सेलिंग प्राइस पे एक सौ तीस पे गुने सौ, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब इसको काटिएगा ये जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी three hundred divide by thirteen, three hundred को जब थर्टीन से डिवाइड कीजिएगा तो ये आ जाएगा twenty three point zero seven percent, twenty three point zero seven percent के आसपास आ जाएगा, जो आपको twenty three point one percent की नियरेस्ट स्थान देगा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट के दो क्रमिक छूट के समतुल्य एकल छूट क्या होगा? अब देखिए दो दो क्या दिया गया क्रमिक छूट, उसका एकल छूट पूछा जाता है, ए बी रूल लगाएंगे, बीस परसेंट और कितना पंद्रह परसेंट, बीस और पंद्रह हो गया, प्लस में माइनस छूट दे रहा है माइनस बीस गुने पंद्रह डिवाइड बाय कितना हो जाएगा, सौ से डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा आपको कितना ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव में आपको कितना पंद्रह दूना तीस, यानी तीन घटा दे, थर्टी फाइव से थ्री घटाइएगा तो ये कितना आ जाएगा थर्टी टू परसेंट, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन सी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या करा, एक्स को उन्नीस, अट्ठाईस, पचपन और इक्यानवे में से प्रत्येक में से घटाया जाता है तो इस प्रकार प्राप्त संख्या एक समान अनुपाती हो जाएगा। क्या करा है, उन्नीस में से एक्स को घटाना है, ठीक, डिवाइड बाय कितना अट्ठाईस माइनस एक्स, ठीक है, ये जो अनुपात आएगा ये पचपन माइनस एक्स डिवाइड बाय कितना नाइन्टी वन माइनस एक्स के बराबर आएगा। अब देखिए यहाँ ऑप्शन का सहारा लेकर ऑप्शन में क्या करा है, एक्स की जगह पे अगर हम पाँच पुट करते हैं तो देखिए उन्नीस माइनस पाँच हो जाएगा पाँच चार नौ यानी चौदह, अट्ठाईस में से पाँच घटाइएगा तो कितना, पाँच तीन आठ यानी तेईस, यानी चौबीस बटा तेईस। और इधर देखेंगे तो पचपन में से पाँच घटाएंगे तो पचास, और उन्नीस में से इक्यानवे में से पाँच घटाइएगा ये हो जाएगा छः, ये एट्टी सिक्स। अब इसको काटिएगा तो ये आ जाएगा पच्चीस, ये आ जाएगा कितना चार दूना आठ यानी तीन तैंतालीस, यानी दोनों आपस में बराबर नहीं हो रहा है, यानी ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी को चेक करेंगे, उसके बाद सी, उसके बाद डी। अगर आप सोचा सोच किया क्रिएट किया जाए, देखिए ये ऑप्शन डी का प्रयोग पहले करके देख लेते हैं। इसमें ऑप्शन डी का यूज कीजिएगा तो आप इसको आसानी से सिंप्लीफाई कर सकते हैं। सिर्फ वैल्यू पुट करना है, यानी सात रखेंगे तो सात के आठ एक नौ यानी बारह ऊपर आ जाएगा, नीचे कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए पचपन में से सात को घटाइएगा तो ये आ जाएगा कितना forty eight divide by ninety one में से जब सेवन को घटाएंगे तो ये आ जाएगा आपको कितना एट्टी फोर। जब इसको स्मॉलेस्ट फॉर्म में लिखिएगा तो ये कट जाएगा कितना दो से चार से काट देते चार एकम आठ, चार चार दूना बारह, चार दूना बारह, चार दूना आठ एक, यानी दोनों आपस में बराबर हो गया, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। आपको क्या करना था, इसमें वैल्यू पुट करना था, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, पांच अंक वाली संख्या दिया गया, कितना दिया गया सिक्स सेवन सिक्स एक्स और वाई, ठीक है। इसको क्या करना है, तीन सात और ग्यारह से विभाज्य है, तो एक्स और वाई का पहले वैल्यू ज्ञात करना है। सबसे पहला काम कीजिए तीन सात और ग्यारह का एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम लीजिएगा तो तीनों क्या है, ऑड नंबर है, अभाज्य संख्या है। अब इसका एलसीएम क्या होता है, मल्टीपल होता है, यानी एलसीएम हो जाएगा टू थ्री वन दो सौ इकतीस। अब क्या कीजिए दो सौ इकतीस इसको डिवाइड कर दीजिए six seven six X Y को। अगर दो सौ इकतीस से डिवाइड कीजिएगा तो देखिए एक मरते लगाएंगे, सबसे पहले दो मरते लगाते हैं तो ये कितना यहाँ पे एक्स वाई है, ठीक है। दो मरते लगाते हैं तो ये आ जाएगा आपको कितना दो, तीन दूना छः, दो दूना चार, यानी ये आ जाएगा चार सौ बासठ। जब इसको घटाइएगा तो ये आ जाएगा दो, ये आ जाएगा एक, ये आ जाएगा आपको चार। अब देखिए यहाँ पे x के जगह पे हमको क्या पुट करना है। अब देखिए x के जगह पे यहाँ तेईस है, मान लीजिए x के जगह पे अगर जीरो होता तो क्या होता। सबसे पहले आपने क्या किया, x के जगह पे जीरो पुट कर दिया, ठीक है। अब जीरो पुट करने के बाद यहाँ पे हम नौ मरते लगाएंगे तो नौ मरते लगाएंगे तो ये आ जाएगा आपको कितना टू जीरो सेवन नाइन, ठीक है। जब इसको घटाइएगा तो ये घट के आ जाएगा आपको कितना सिक्स वन, ठीक है। यानी अब y के जगह पे हमने क्या किया, जीरो पुट कर दिया। अब y की जगह जीरो पुट किया यानी छः सौ दस आ गया। अब इसको लगाएंगे कितना मरते, दो मरते लगाएंगे, ये आ जाएगा कितना चार सौ बासठ। चार सौ बासठ को घटाइएगा तो ये घट के आ जाएगा आपको कितना one four eight, one four eight. यह वन फोर एट क्यों एक्स्ट्रा आ गया, क्योंकि हमने x और y के जगह पे जीरो जीरो पुट किया।
लेकिन होना क्या चाहिए तो 231 में से आपको 148 को घटा देना होगा। 148 को जब घटाइएगा ये आ गया आएगा आपको कितना 83। कहने का मतलब x के जगह पे अगर हम 8 पुट करें और y के जगह पे 3 पुट करें, यह संख्या आसानी से कट जाएगा, ठीक है। अब जो कह रहा है उसका वैल्यू पुट कर दीजिए। क्वेश्चन भी कह रहा है कि three x minus five y का वैल्यू ज्ञात कीजिए, three x minus five y, ठीक है। थ्री एक्स के जगह पे हमको कितना आठ पुट करना है, माइनस फाइव वाई के जगह पे हमको कितना थ्री पुट करना है, तो आठ थ्री चौबीस, पाँच तिहाई पंद्रह, चौबीस में से पंद्रह को घटाएंगे तो ये घट के आ जाएगा कितना नाइन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट, बाईस संख्या का औसत दिया गया है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। पहली बारह संख्या का औसत दिया गया फोर्टीन पॉइंट सिक्स, यानी पहली बारह संख्या यहाँ से यहाँ तक बारह संख्या जिसका एवरेज कितना दिया गया फोर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है। अंतिम बारह संख्या का औसत दिया गया, टोटल बाईस संख्या, पहली बारह अंतिम बारह करने का मतलब दो संख्या ऐसा है जो रिपीट हो रहा है क्योंकि चौबीस हो रहा है, यानी अंतिम बारह संख्या का एवरेज कितना दिया गया थर्टी फाइव पॉइंट फोर, ठीक है, थर्टी फाइव पॉइंट फोर, यानी बाईस संख्या का ओवरऑल एवरेज का बात किया जाए तो ये दिया गया सैंतीस पॉइंट पाँच, ठीक है, सैंतीस पॉइंट फाइव। अगर बारह संख्या का औसत होना चाहिए तो सैंतीस है, चालीस, चालीस तो ये कितना ज़्यादा है तो आप कहिएगा यह थ्री पॉइंट वन ज़्यादा है, कितना थ्री पॉइंट वन ज़्यादा है, कितनी संख्या में, बारह संख्या में, टोटल संख्या कितना है बारह संख्या में, यानी ओवरऑल कितना ज़्यादा है। आप देखिएगा तो ये हो जाएगा बारह के दो हासिल एक, बारह चौबीस बात छत्तीस एक सैंतीस, थर्टी सेवन पॉइंट टू और एवरेज से यह इतना ज़्यादा है। अब देखिएगा यह बारह होना चाहिए सैंतीस है पैंतीस, तो कितना कम है, तो आप देखिएगा यह कम कितना है तो टू पॉइंट वन कम है। यह कितनी संख्या में, बारह संख्या में, तो ओवरऑल कितना का कमी है, आप देखिएगा तो ये कमी है ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू का कमी है, यानी एवरेज इतना ज़्यादा है। एक्चुअल में होना चाहिए तो डेविएशन जीरो होना चाहिए, यानी डेविएशन चेक करेंगे तो इन दोनों का डेविएशन अगर चेक किया जाए, ये डेविएशन कितना आ रहा है बारह एक्स्ट्रा आ रहा है, क्या बारह ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। एवरेज क्या होना चाहिए, बारह कम होना चाहिए, क्योंकि यह बाईस संख्या का एवरेज कितना दिया गया सैंतीस पॉइंट फाइव, ठीक है। क्वेश्चन में क्या कर रहा है तो ग्यारहवीं बारहवीं संख्या को निकाल दिया जाए, जब ग्यारह और बारह संख्या निकाल देंगे तो अब संख्या कितना हो जाएगा, पहले बारह था, अब दो संख्या निकाल बाईस, पहले बाईस संख्या था, अब दो संख्या निकाल दिए तब संख्या कितना हो गया बीस, बीस से डिवाइड कर देंगे, यानी जब बीस से डिवाइड किया जाए ये कट जाएगा छः बढ़ते, यानी पॉइंट सिक्स आ जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स, यानी एवरेज में क्या है यह ज़्यादा हो रहा है, तो एवरेज में यह जीरो पॉइंट सिक्स का कमी होना चाहिए, यानी जीरो पॉइंट सिक्स की एवरेज में एक्चुअल में कमी होना चाहिए। जब इसको पॉइंट सिक्स हटाइएगा तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स पॉइंट कितना नाइन, थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट।
अब यह सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। जब भी सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है बोडमास रूल कहता है कि सबसे पहले ब्रैकेट का काम करेंगे। जब ब्रैकेट का काम करेंगे, ये ब्रैकेट में हमको क्या दिया गया, पाँच पचास पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, उनतीस बटा कितना पाँच, या डिवाइड का साइन है इसको मल्टीप्लाई में बदलेंगे, ये दो ऊपर चला जाएगा, चौदह दूना अट्ठाईस आई कितना हो जाएगा उनतीस, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी नाइन कर दिया यानी टू बाई फाइव आ रहा है। अब इसको सॉल्व करेंगे फिफ्टीन बाई फोर मल्टीप्लाई कितना टू बाई फाइव, मल्टीप्लाई कितना two by five, two by five से मल्टीप्लाई कीजिएगा ये कट जाएगा पाँच तीन पंद्रह, तीन बटे तीन, दो से काट जाएगा दो दूना चार, यानी ऊपर कितना आ गया तीन बटा दो, कितना तीन बटा दो यहाँ तक। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से यहाँ सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा तीन तीन नौ, नौ के बाद दो कितना नौ दो ग्यारह, ग्यारह बटा छः प्लस कितना तीन बटा दो, ग्यारह बटा छः में तीन बटा दो को ऐड कीजिएगा तो एलसीएम छः लेंगे, छः हो जाएगा तीन दो तीन छः यानी तीन तीन नौ, यानी ग्यारह प्लस नौ कितना हो जाएगा आपको नौ एक दस, तीन तीन नौ दस एक ग्यारह, ठीक है, नौ एक दस यानी ये हो जाएगा आपको बीस, बीस बटा छः की, ठीक। आगे जब इसको सॉल्व किया छः तीन अठारह, जब यहाँ से यहाँ तक सॉल्व कीजिएगा छः तीन अठारह, अठारह और पाँच कितना हो गया अठारह और पाँच हो गया अठारह दो तीस तेईस, तेईस बटा कितना हो गया छः, तेईस बटा छः, एक मिनट कहाँ हमने गड़बड़ किया ये देख लेते हैं, पंद्रह बटा चार था, ठीक है, पंद्रह बटा चार को जब सॉल्व किए तो दो बटा तीन यहाँ आ गया, दो बटा तीन से काटे तो ये कट गया आपको कितना, एक मिनट एक मिनट इसको फिर से सॉल्व कर लेते, कहीं गलत हो रहा है। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आसानी से सॉल्व होगा, कोई भारी बात नहीं है। यानी यहाँ जब सॉल्व करें पचास पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, उनतीस बटा पाँच, डिवाइड का साइन को मल्टीप्लाई में बदले तो ये उलट जाएगा, यानी दो ऊपर चला जाएगा, चौदह दूना अट्ठाईस एक उनतीस, उनतीस नीचे आया, उनतीस उनतीस कट जाएगा, दो बटा पाँच, पंद्रह बटा चार मल्टीप्लाई कितना आ रहा है दो बटा पाँच। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो पाँच से काट देगा, पाँच पंद्रह तीन मरते यानी ये दो से दो कट जाएगा, चार कट जाएगा, दो मरते यानी तीन बटा दो आ गया, ठीक। अब जब इसको सॉल्व कीजिएगा तीन तीन नौ, नौ दो कितना हो गया नौ दो ग्यारह, ग्यारह बटा कितना तीन प्लस कितना तीन बटा दो, ग्यारह बटा तीन प्लस तीन बटा दो का एलसीएम लीजिएगा सिक्स, छः हो जाएगा तीन दूना छः, दो मरते तो ग्यारह दूना बाईस होगा यहाँ पे, ठीक। दो तीन छः तीन मरते तीन तीन नौ, बाईस प्लस नौ हो जाएगा आपको कितना thirty one, thirty one by six यहाँ पे आ गया, क्लियर है। अब जब आगे सॉल्व किया छः तीन अठारह, अठारह पाँच कितना हो गया तेईस, तेईस बटा कितना छः प्लस कितना करना है thirty one by six, thirty one by six जब एलसीएम लीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना fifty four, fifty four by six, fifty four by six आ जाएगा कितना नाइन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। नेक्स्ट, एक मिश्र धातु ए में एक्स और वाई का अनुपात दिया गया है फाइव रेशियो टू, एक मिश्र धातु ए है, ठीक है, उसमें एक्स और वाई का रेशियो कितना दिया गया फाइव और टू, ठीक है, और बी में दिया गया यही रेशियो थ्री और फोर का, ठीक है। आगे क्या करा, ए और बी को चार और पाँच के अनुपात में मिलाकर एक मिश्र धातु सी तैयार किया जाता है। मिश्र धातु सी में वाई का परसेंट ज्ञात कीजिए। सबसे पहले इन दोनों को देखिए, दोनों का अमाउंट सेम है कि नहीं, पाँच है दो सात, चार और तीन सात, दोनों का अमाउंट सेम है तो कोई दिक्कत नहीं है। जब अमाउंट सेम है तो जो रेशियो कर रहा है बांटने के लिए उस रेशियो में बांट देते हैं। किस अनुपात में बांटने के लिए कह रहा है तो यह कह रहा है चार रेशियो पाँच के अनुपात में बांटिए, यानी ऊपर चार से नीचे पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे। चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा आठ, ठीक, ये हो जाएगा पंद्रह और ये हो जाएगा कितना बीस, ठीक। एक बीस और पंद्रह को जब ऐड कीजिएगा तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव रेशियो, बीस और आठ, आठ को ऐड कीजिएगा ट्वेंटी एट, यानी ए और बी का रेशियो यह थर्टी फाइव और ट्वेंटी एट आ गया। सात से काट देते सात पचे पैंतीस, सात चक अट्ठाईस, यानी वाई का वैल्यू चार और एक्स का वैल्यू पाँच आ गया। पूछ क्या रहा है सी में वाई का परसेंट गया वाई कितना है चार यूनिट, टोटल कितना है पाँच और चार नौ यूनिट, मल्टीप्लाई हंड्रेड यानी चार बटा नौ, चार सौ बटा कितना आ गया नौ, इसको काटिएगा तो चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्राप्त होगा, यानी correct answer option A. Next अगला प्रश्न देखिए, दिसंबर महीने में किसी कारखाने में खिलौने का दोष दैनिक औसत दिया गया पाँच सौ बारह, दिसंबर कितना का thirty one day, thirty one day का एवरेज कितना दिया गया पाँच सौ बारह, ठीक। आगे क्या करें, यदि पहले बीस दिन का औसत दिया गया पाँच सौ पंद्रह, यानी पहला बीस दिन का एवरेज दिया गया, बीस दिन का एवरेज दिया गया कितना पाँच सौ पंद्रह, होना कितना चाहिए पाँच सौ बारह है पाँच सौ पंद्रह, कितना ज़्यादा है तो आप कहिएगा कि तीन ज़्यादा है, कितना तीन ज़्यादा, कितनी संख्या में बीस संख्या में, तो ओवरऑल कितना ज़्यादा हो गया तो तीन दूना छः यानी तीन दूना छः यानी साठ की वृद्धि हो गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन में क्या करा है, वह पिछले तेरह दिन यानी तेरह और बीस को ऐड कीजिएगा तो कितना आया तेईस दिन, यानी दो संख्या ऐसा है जो दो बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। पिछला तेरह दिन का एवरेज कितना दिया गया पाँच सौ दस, होना कितना चाहिए पाँच सौ बारह है कितना पाँच सौ दस, दो की कमी है, कितनी संख्या में तेरह संख्या में, यानी ओवरऑल कितना तेरह दूना छब्बीस यानी छब्बीस की कमी आ रहा है, ठीक है। तो डेविएशन चेक कीजिएगा तो टोटल डेविएशन कितना साठ ज़्यादा छब्बीस कम, यानी कितना ज़्यादा यानी थर्टी फोर ज़्यादा है। या थर्टी फोर क्यों ज़्यादा है, यह दो संख्या के कारण थर्टी फोर ज़्यादा है। पूछ क्या है उन्नीस और बीस के उत्पाद का औसत कितना होगा, तो उन्नीस एवरेज होना कितना चाहिए पाँच सौ बारह, ठीक है। एवरेज पाँच सौ बारह, दोनों में कितना का ज़्यादा चौंतीस की ज़्यादा, कितनी संख्या दो संख्या में एवरेज पूछ रहा है तो एवरेज दो से डिवाइड कर देंगे तो सत्रह की ज़्यादा हो जाएगा, यानी एवरेज कितना था पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह में एवरेज में कितनी दोनों संख्या में सत्रह की वृद्धि हो जाएगा, सत्रह को जब ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा पाँच सौ उनतीस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन डी, क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए।
पाँच, पैंतीस, उनचालीस और पैंसठ से विभाजित पाँच अंकों की अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या के अंकों का योग ज्ञात कीजिए। सबसे बड़ी संख्या कह रहा है तो सबसे पहले क्या कीजिए, पाँच, पैंतीस, उनचालीस और कितना पैंसठ का एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम लेंगे तो ये एलसीएम कितना पाँच से लगा देते, पाँच एक पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, उनचालीस, तेरह पचे पैंसठ, तेरह, तेरह से लगाएंगे तो तेरह से लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा एक, सात, छब्बीस, तेरह उनचालीस, एक, एक, सात या इक्कीस और तेरह पचे पैंसठ, इक्कीस में जब पैंसठ से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना तेरह सौ पैंसठ, कितना तेरह सौ पैंसठ, तेरह सौ पैंसठ वह संख्या जो सभी से कट जाएगा। अगर आप पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना होता है, पाँच को कितना नौ, पाँच को नौ, इसको क्या कीजिए तेरह सौ पैंसठ से डिवाइड कीजिए। तेरह सौ पैंसठ से जब डिवाइड करेंगे तो ये आपको कितना मरते सात मरते लगाएंगे, ये आ जाएगा नाइन फाइव फाइव फाइव, ठीक। तो जब इसको घटाइएगा तो ये आ जाएगा आपको कितना फोर फोर फोर, ये वाला नाइन उतर जाएगा। अब कितना से लगाएंगे तो अब लगा देते हैं तीन से, तीन से जब लगाएंगे तो ये आ जाएगा four zero nine five, four zero nine five. जब इसको घटाइएगा तो ये घट के आ जाएगा कितना थ्री फाइव फोर। पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछ रहा है तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना हो जाएगा nine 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 nine, ये पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, इसमें से तीन सौ तीन सौ चौवन को घटा दीजिए। तीन सौ चौवन को जब घटाएंगे तो ये घट के आ जाएगा कितना nine nine six four five. जब इसको ऐड कीजिएगा, सारे डिजिट को ऐड कीजिएगा तो ये ऐड होके कितना आ जाएगा थर्टी थ्री, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन सी, क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, एक वस्तु का अंकित मूल्य बारह सौ रुपया है। एक सेल के दौरान उसे बीस परसेंट, सोलह परसेंट और एक्स परसेंट की तीन क्रमिक छूट दी जाती है और इतना में बेचा जाता है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए बारह सौ रुपया तो उसको अंकित मूल्य है, ठीक है। पहला क्या करता है बीस परसेंट छूट देता है तो अस्सी परसेंट में बेचेगा, ठीक। फिर क्या कर रहा है सोलह परसेंट छूट दे रहा है, यानी कितना में बेचेगा चौरासी में बेचेगा, ठीक है। तीसरा कुछ छूट देगा तो एक्स परसेंट में बेचेगा, ठीक है। ये जब बेचता है तो ये कितना six eight five point four four में बेच रहा है, यानी यह एक्स बराबर हम लोग लिख सकते हैं कितना six eight five point four four multiply hundred multiply hundred multiply hundred divide by कितना डिवाइड बाई बारह सौ, ठीक है, मल्टीप्लाई अस्सी मल्टीप्लाई एट्टी फोर, ठीक। जब इसको काटिएगा तो जीरो एक दो तीन, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो गया। जब इसको टोटल सॉल्व कीजिएगा तो एक्स का वैल्यू आपको आ जाएगा कितना से एट्टी फाइव, एक्स का वैल्यू कितना आ गया एट्टी फाइव, यानी पचासी परसेंट में बेचा जा रहा है। लेकिन पूछ रहा है कि एक्स का मान ज्ञात कीजिए, एक्स या या एक्स की जगह इसको वाई रखिए, ठीक है, एक्स की जगह पे या वाई रखते हैं, ठीक है। एक्स का कहने का मतलब वह कितना परसेंट का छूट दे रहा है, तो छूट में सौ माइनस एक्स वाई कर देंगे तो सौ में से वाई घटा देंगे, यानी सौ में से पचासी को घटाएंगे तो यह आ जाएगा कितना पंद्रह परसेंट, यानी पंद्रह परसेंट का उसने क्या कर रहा था छूट दे रहा था, यानी correct answer option D. Next, देखिए ये क्या है, बोर्ड मास या बार लगा हुआ है, इसको ऐसे सॉल्व कीजिए, three four six seven six seven six seven, ठीक है, तीन बार रिपीट कर दीजिए। अब कितना दिया गया, one three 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 three, ठीक। अब जब इसको ऐड किया, सात तीन दस एक ग्यारह की एक हासिल है, छः तीन नौ एक दस, दस हो जाएगा, सात तीन दस ग्यारह की एक हासिल है, छः तीन नौ एक दस, सात तीन दस दस ग्यारह की एक हासिल एक, छः तीन नौ एक दस की शून्य हासिल एक, चार तीन सात एक आठ, आठ हो जाएगा तीन एक चार, यानी देखिए four eight zero one zero one क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तो जीरो वन पे आप बार लगा दीजिए, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट, ये क्या करा है, इसमें बीच वाली संख्या ज्ञात कीजिए। जब भी ऐसे प्रश्न है तो ऑप्शन की सहारा लेंगे। देखिए क्या करा है, दो बटा पाँच और कितना चार बटा नौ, ठीक है, इसके बीच में ऑप्शन ए को रखते हैं, कितना तीन बटा सात को रखते हैं। अब क्रॉस चेक करेंगे, सात दूना चौदह, ठीक आ रहा है, पाँच तीन पंद्रह, यानी इससे ये बड़ा है, ये बात फाइनल हो गया। अब नौ से चेक करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस आ रहा है, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस आ रहा है, यानी अट्ठाईस से ये छोटा है, यानी ये बीच में आ रहा है, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, यदि किसी भिन्न के अंश और दोनों में एक जोड़ा जाए तो वह भिन्न चार बटा पाँच बन जाता है। यदि उसके अंश और हर में प्रत्येक में से पाँच घटाया जाए तो वह एक बटा दो बन जाता है। तो भिन्न ज्ञात कीजिए, यानी ऑप्शन में ही क्या कर रहा है कि भिन्न ज्ञात करना है, तो ऑप्शन का सहारा लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या दे रहा है, दो बटा तीन। भिन्न में क्या कर रहा है, यदि भिन्न के अंश और प्रत्येक में एक जोड़ देते, दो में एक जोड़ दे या तीन में एक जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, दो एक तीन, तीन एक चार, जबकि होना कितना चाहिए चार बटा पाँच, यानी ऑप्शन ए तो गलत हो रहा है। ऑप्शन बी का यूज करते हैं। ऑप्शन बी में क्या कर रहा है, ये सात बटा नौ है, इसमें सात में एक जोड़ते हैं नौ में एक जोड़ेंगे तो ऊपर कितना हो जाएगा आठ बटा दस, आठ बटा दस का आधा कीजिएगा तो ये चार बटा पाँच आ रहा है, यानी पहला कंडीशन फॉलो कर रहा है, यानी उसके अंश आप प्रत्येक में से पाँच घटा लेता है, यानी सात बटा आठ, सात बटा नौ में से पाँच घटा देते हैं, सात में से पाँच गया पाँच तीन पाँच छः सात दो, पाँच चार नौ चार, यानी ये काटिए तो एक बटा दो, यानी दोनों कंडीशन फॉलो कर रहा है, यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, एक आदमी अपनी आय का एक बटा चार भोजन पे और एक बटा पाँच अंश किराए पे और शेष दो सौ इकतीस रुपये अन्य वस्तुओं पे खर्च करता है, उसने कुल आय कितना है। देखिए चार और पाँच का एलसीएम ले लेंगे तो चार और पाँच का एलसीएम लीजिएगा तो ये एलसीएम आ जाएगा कितना बीस, यानी टोटल यूनिट कितना है बीस, जिसमें से उसने क्या किया चार भाग एक बटा चार भाग भोजन पे, तो एक बटा चार निकालिएगा तो चार पचे बीस, यानी पाँच यूनिट भोजन पे खर्च कर देता है। और क्या कर रहा है एक बटा पाँच भाग वह अंश किराए पे, यानी पाँचों को बीस चार यूनिट किराए पे खर्च कर देता है, यानी ओवरऑल कितना नौ यूनिट खर्च कर देता है। टोटल कितना था बीस में से नौ कैंसिल हो गया, बचा कितना ग्यारह यूनिट, जबकि ग्यारह यूनिट का वैल्यू कितना दिया है दो सौ इकतीस, यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपको।
ग्यारह दूना बाईस इक्कीस हमसे पूछ रहा है उसका कुल आय कितना था, तो टोटल इनकम कितना था बीस यूनिट, एक यूनिट का वैल्यू इक्कीस है, बीस यूनिट का वैल्यू कितना, बीस गुने इक्कीस, बीस गुने इक्कीस कीजिएगा तो कितना हो जाएगा चार सौ बीस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, अब देखिए यह सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन और इसको आपको सिंप्लीफाई करना होगा। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे तो देखिए ए प्लस बी के फॉर्मेशन पे इसको कैसे तोड़ा जा सकता है। देखिए इस बात को हम लोग लिख सकते हैं, दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा तीन दूना छः, सिक्स प्लस कितना टू रूट फाइव, डिवाइड क्या कर देते हैं दो से डिवाइड कर देते, six plus two root five को हम लोग आगे क्या लिख सकते हैं, ये देखिए पाँच और एक छः हो जाता है प्लस टू, पाँच और एक छः टू इंटू ए की जगह पे वन और बी की जगह पे कितना रूट फाइव डिवाइड बाई कितना डिवाइड बाई टू। ठीक है, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो देखिए रूट फाइव प्लस वन का होल स्क्वायर आ जाएगा। देखिए इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आप लोग लिख सकते हैं कितना रूट फाइव प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, नीचे भी क्या दिया गया दो दिया गया, इसके ऊपर क्या चढ़ा रूट चढ़ा हुआ है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, जब रूट से बाहर निकलेगा तो ऊपर वाला बाहर निकल जाएगा कितना रूट फाइव प्लस वन और नीचे कितना आ जाएगा रूट टू। जब root five plus one plus divide by root two जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आपको करेक्ट आंसर देगा कौन सा ऑप्शन डी। इस बात को हम लोग लिख सकते हैं root five by two plus one by one by root one by two, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, जब एक बड़ी से बड़ी संख्या एक्स सात सौ सोलह, अठारह सौ सैंतीस और पच्चीस सौ पैंतालीस से विभाजित किया जाता है तब प्रत्येक स्थिति में वाई शेष प्राप्त होता है। एक्स माइनस वाई ज्ञात कीजिए। सबसे पहले क्या कीजिए, हाईएस्ट संख्या पूछ रहा है सात सौ सोलह कितना और सात सौ सोलह और कितना दिया गया अठारह सौ सैंतीस और कितना दिया गया पच्चीस सौ पैंतालीस, सात सौ सोलह अठारह सौ सैंतीस पच्चीस सौ पैंतालीस। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस देखिए ज्ञात कीजिए, सात सौ सोलह अठारह सौ सैंतीस का डिफरेंस ज्ञात कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपको कितना ग्यारह सौ इक्कीस। ठीक, अब देखिए इन दोनों का डिफरेंस देखिएगा आठ सौ सैंतीस और पच्चीस सौ पैंतालीस का डिफरेंस देखिएगा, यह डिफरेंस आ जाएगा आपको कितना सात सौ आठ, कितना सात सौ आठ। अब सात सौ सोलह और पच्चीस सौ पैंतालीस का डिफरेंस दिखाई देखिएगा तो ये आ जाएगा आपको कितना अठारह सौ उनतीस, कितना अठारह सौ उनतीस, यानी ग्यारह सौ इक्कीस सात सौ आठ और कितना अठारह सौ उनतीस। अब इसका एच सी एफ लिखिएगा, इसका एच सी एफ निकालिए, एच सी एफ, ये एच सी एफ आपको आ जाएगा कितना फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन, यानी कहने का मतलब फिफ्टी नाइन वह संख्या है जो इन सभी को काटने पे क्या देगा समान शेष देगा, कितना इक्वल शेष देगा। ठीक, वह पूछ रहा वह इक्वल शेष होगा कितना, तो आप क्या कीजिए सात सौ सोलह ले लीजिए, कोई एक संख्या ले लीजिए, सात सौ सोलह में से आप फिफ्टी नाइन से डिवाइड कर दीजिए, फिफ्टी नाइन से डिवाइड कीजिएगा ये आपको आ जाएगा कितना, एक मरते लगाएंगे फिफ्टी नाइन तो ये आ जाएगा आपको कितना इस बारह, बारह में छः उतारेंगे तो ये आ जाएगा आपको कितना, दो मरते लगाएंगे यानी एक सौ अठारह, ये रिमाइंडर कितना देगा आठ, यानी शेष हमको कितना देगा शेष आपको देगा आठ, शेष हमको आठ देगा। पूछ क्या रहे हैं, शेषफल प्रत्येक स्थिति में आठ प्राप्त होगा और भाग देने वाली संख्या कितना हो गया फिफ्टी नाइन। अब डिफरेंस पूछ रहा है क्वेश्चन, फिफ्टी नाइन माइनस कितना एट, फिफ्टी नाइन में से एट को घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा फिफ्टी वन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, तिरसठ, सतासी और एक सौ तेईस को, को किसी संख्या से विभाजित किया जाए तो प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। जब भी इक्वल शेष आए तो सबसे पहले क्या कीजिए, तिरसठ, सतासी और एक सौ तेईस का क्या कीजिए डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस देखिएगा, इन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा आपको कितना ट्वेंटी फोर। सतासी और एक सौ तेईस का डिफरेंस देखिएगा तो ये आ जाएगा आपको थर्टी सिक्स, और एक सौ तेईस और तिरसठ का डिफरेंस देखिएगा तो ये आ जाएगा सिक्सटी, यानी ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और कितना सिक्सटी का क्या कीजिए एच सी एफ ले लीजिए, एच सी एफ आपको कितना आ जाएगा बारह, यानी करेक्ट आंसर बारह वह संख्या है जो इन सभी को डिवाइड करने पे हमको क्या देगा, समान शेष देगा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, ये क्या है सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, आपको इसको क्या करना है सिंप्लीफाई करना है। देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे जब हम इसको तोड़ेंगे तो ये कैसे टूट जाएगा, A square plus B square यानी A square plus B square यानी पाँच तीन आठ, आठ प्लस कितना हो जाएगा आठ plus root two A B, two root fifteen, ठीक, डिवाइड बाय कितना हो जाएगा आठ माइनस टू रूट फिफ्टीन, ठीक है, प्लस आठ minus two root fifteen divide by कितना हो जाएगा आठ प्लस टू रूट फिफ्टीन, यानी इसको क्या करना है सिंप्लीफाई ही करना पड़ेगा, ठीक है। जब इसको सिंप्लीफाई दो से अगर डिवाइड कर दीजिएगा तो ये आ जाएगा चार प्लस रूट फिफ्टीन, यहाँ आ जाएगा चार माइनस रूट फिफ्टीन, ठीक, यहाँ प्लस चार minus root fifteen divide by कितना हो जाएगा चार प्लस रूट फिफ्टीन, ठीक। और जब इसको सॉल्व कीजिएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करके इधर हो जाएगा कितना फोर प्लस रूट फिफ्टीन का whole square, four plus root fifteen का होल स्क्वायर प्लस यहाँ हो जाएगा फोर माइनस रूट फिफ्टीन का होल स्क्वायर, ठीक है, डिवाइड बाय कितना A square minus B square यानी चार के स्क्वायर माइनस रूट फिफ्टीन का होल स्क्वायर। जब ऊपर सॉल्व कीजिएगा तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़िएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा सोलह प्लस पंद्रह plus two A B, two A B यानी टू चार दूना आठ, आठ रूट कितना हो जाएगा fifteen plus A square plus B square minus two A B, आठ दूना सोलह, चार दूना आठ, आठ, आठ रूट फिफ्टीन, ठीक है, आठ रूट फिफ्टीन डिवाइड बाय कितना हो जाएगा सोलह में से पंद्रह जाएगा तो कितना आ जाएगा वन, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस प्लस तीस कितना हो जाएगा बत्तीस प्लस तीस को जब ऐड कीजिएगा ये आ जाएगा सिक्सटी टू, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। क्लियर है? चलिए thank you for watching this video. ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए अपने channel B S C Bihar state exam को तो सब्सक्राइब कर ही ले, साथ ही यह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह वीडियो लोगों के बीच पहुंच सके। Thank you once again.